हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज हमारे नए वीडियो में। और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो एक छोटा पपी होता है उसकी आपको केयर कैसे करनी होती है। तो जैसा कि हमारे पास ये पपी है और ये डोबरमैन नस्ल का है दोस्तों, काफ़ी क्यूट पपी है। और जैसा कि अभी 20 दिन का ये हो चुका है लगभग। और इसकी केयर करने के लिए जैसे कि हम इसे दिन में 4 से 5 बार इसे जो है मिल्क देते हैं, थोड़ा सा उसे गर्म करके, क्योंकि ठंडा मिल्क जो होता है वो थोड़ा सा इनके शरीर में डाइजेशन सिस्टम को बिगाड़ सकता है, तो उसे थोड़ा सा गर्म करके दिया जाता है। और जो मिल्क होता है वो अभी इसको हम निप्पल के द्वारा दिए जा रहे हैं। और कभी-कभी इस इन्हें हम बिस्किट भी देते हैं, लेकिन वो बिस्किट ये जैसा कि पूरा ये खा नहीं सकता है, तो इसे हम दूध में भिगो कर देते हैं, तो ये उसे खा जाता है दोस्तों। और इसे हम अभी जैसे ही मॉर्निंग का टाइम होता है तो उसके लिए हम इसे बाहर धूप में छोड़ देते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं अभी धूप आ रही है तो यहाँ पे ये घूम रहा है। और जैसे हम इधर बाहर रखते हैं तो इसके लिए हमारी एक डॉग है लाइका, आप देख सकते हैं ये लाइका इसकी केयर करती है, यहाँ पे बैठी थी। और सर्दी से बचने के लिए हमने एक लकड़ी का एक जो कागज़ का कार्टून होता है जो कहीं भी मिल जाता है, वो हमने इसके लिए ला रखा है। और इसके नीचे हम जो जूट की बोरी होती है एक तरह से, या फिर कोई कपड़ा, तो वो बिछा दें ताकि इसके लिए गर्म रहे। और इसे बाहर खेलने के लिए छोड़ देते हैं ताकि इसको नेचुरल एनवायरनमेंट मिलता रहे। क्योंकि दोस्तों बच्चे जो बड़े होते हैं तो अगर नेचुरल एनवायरनमेंट में बड़े होते हैं तो इनका इम्यूनिटी सिस्टम भी बेहतर होता है और इनमें एंटीबॉडी भी अच्छी विकसित होती है दोस्तों। तो ये ऐसे ही मिट्टी में खेलते हैं दोस्तों, और ये लाइका इसका ध्यान रखती रहती है। ये दिन भर यहाँ खेलता रहता है दोस्तों। और जब भी इसको भूख लगती है तो ये चिल्लाता है और आवाज़ करने लग जाता है, तो फिर हम इसको उस टाइम जो है दूध पिलाते हैं या फिर बिस्किट थोड़ा सा गला के खिला देते हैं। थोड़ा सा बिस्किट खिला के खिलाने से इसका जो है ज़्यादा देर तक भूख नहीं लगती है। फिर भी हम 4 से 5 बार इनको फीड कराते हैं और रात को एक बार और उठकर इसको फीड कराते हैं। तो अभी स्टार्टिंग में दो एक दो महीने काफ़ी ध्यान रखना होता है। एक दो महीने हम ध्यान रखेंगे तभी जाके ये अच्छे से बड़े हो पाएंगे। आप देखिए जैसे उसके पास, हालांकि ये इसका लाइका का डॉग नहीं है, लेकिन फिर भी ये घुल मिल गए हैं और आस में रहने लगे हैं। Thank you दोस्तों, देखते रहिए हमारे चैनल और लाइक और सब्सक्राइब करते रहिए दोस्तों।